आई आगे बढ़ेंगे अब देखिए आज से 3 जुलाई तक इस लोगसभा का पहला सेशन चलेगा बड़े काम के बीच विपक्ष के हंगामे के भी पूरे-पूरे आसार हैं लेकिन संसत सत्र को लेकर सबसे बड़ा सवाल जो इस वक्त ट्रेंड कर रहा है वो ये है कि क्या न क्या ओम बिर्ला को फिर से बनाया जाये का लोगसभाई स्पीकर या प्रोटेन स्पीकर भरत्र हरी महताब का ही नाम आगे बढ़ाई की बीजेपी क्या आंद्रप्रणेश बीजेपी प्रेसिडेंट दगुबती प्रंदेशवरी को मिलेगी स्पीकर की पोस्ट या इस कुर्सी पर बैठेंगे राधा मोहन सिंग नाम कई हैं सस्पेंस भी पीक पर है कॉंग्रेस लोगसभा के डिप्री स्पीकर पत पर अपना सांसर चाहती है पेपर लीग के मुद्दे पर मोधी सरकार को खेरने की रणनीती भी बन चुकी है लेकिन इसके बावजूद सब की नजर टिकी है 26 जून पर मैं नरेंद्र दावदर्दास मोधी इश्वर की सपत लेता हूँ की मैं वीजी द्वारा स्थापीत ठारत के समिधान के प्रती सच्ची श्रधा और निश्चा रखूँगा देश की नई संसद नई सरकार के ने सत्र के लिए तयार है कल अठारवी लोगसभा का पहला सत्र है शिरुआत के दो दिन 24 और 25 जून तो नई संसदों को शपत दिलाने में चले जाएंगे और फिर आएगी वो तारीख जब देश को पता चलेगा लोगसभा स्पीकर का नाम सवाल है कि आखिर लोगसभा स्पीकर की पोस्ट कितनी पावर्फुल होती है पीजेपी हर हाल में इस कुरसी पर अपना सांसद क्यों बैठाना चाहती है कॉंग्रेस को स्पीकर पद के लिए टीडीपी क्यों पसंद आ रही है इन सारे सवालों का जवाब आज हम तलाशेंगे समविधान के जानकार और राचनीती के विशलेशकों से ये सवाल पूछेंगे लेकिन उससे पहले जान लीजिए कि कल जब अठार्मी लोग सभा का पहला सत्र शुरू होगा तो क्या होगा इस संससत्र के पहले दिन सबसे पहले सुबह साढ़े नौ बजे प्रोटेम स्पीकर को राशपती जी राशपती भवन में शपत दिलाएंगे उसके बाद सत्र की शुरूआत में प्रोटेम स्पीकर नव निर्वाचित सांसदों को शपत दिलाएंगे सबसे पहले प्रधान मंतरी शपत लेते हैं फिर उसके बाद पद के वरिष्टा करम में कैबिनेट मंतरी शपत लेंगे और फिर बाकी के सांसद अपने अपने वरिष्टा करम में शपत लेंगे रिपोर्ट में आगे बढ़ने से पहले ये जानना जरूरी है कि प्रोटेम स्पीकर को लेकर आखिर पीजेपी को प्रेस कॉन्फरेंस क्यों करनी पड़ी दरसल अठारी मी लोग सभा में पीजेपी सांसद भरत्रहरी महताब को प्रोटेम स्पीकर चुना गया है ये चुनाओं राश्ट्रुपती द्रौपती मुर्मो ने सम्विथान के अनुच्छे पिच्चान में एक के तहत किया लेकिन नाम का एलान होते ही विपक्ष भड़क गया विपक्ष की दलील है कि कटक से चुनकर आए भरत्रहरी महताब सिर्फ साथ बार के लोग सभा सांसद है जब कि केरल की मविली कारा सीट से चुनकर आए के सुरेश आठवी बार सांसद बने है इसलिए वरिष्टता के आधार पर उन्हें प्रोटेम स्पिकर बनाया जाना चाहिए कॉंग्रेश ने भरत्रहरी महताब को प्रोटेम स्पिकर बनाया जाने पर परमपरा तोडने का रूप लगाया तो बीजेपी ने कुछ फेक्ट्स के साथ पलटवार किया एक साथ मिलाकर के आध टर्म नहीं बनता है कहीं भी यहाँ पर परमपरा तूट नहीं रही है 2004 में कॉंग्रेस पार्टी ने किस प्रकार से इस परमपरा को तोड़ा था किरन रिजीजू साहब जो हमारे पारलमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर है उनको नीचा दिखाने के लिए जिस प्रकार का ये प्रहत्न किया जा रहा है कुल्चित प्रहत्न कॉंग्रेस पार्टी द्वारा The 18th लोगसभा is not going to pardon the कॉंग्रेस पार्टी प्रोटीम स्पीकर पर कॉंग्रेस और बीजेपी की भरंद बता रही है कि इस सत्र में हंगामा और जिरोध खूब हो सकता है और अभी तो कॉंग्रेस इंतजार कर रही है कि 26 जून को लोगसभा स्पीकर के लिए बीजेपी कौन सा नाम आगे बढ़ाती है माना जा रहा है कि मीटिंग और मन्थन के बाद बीजेपी ने वो नाम तै कर लिया है बेशक नरेंदर मोदी का बता और पियम ये तीसरा टम है लेकिन पहली बार बीजेपी अपने दम पर बहुमत से दूर है कॉंग्रेस और विपक्षी दलों को लग रहा है चंद्रबाबु नाइडू की टीडीपी स्पीकर पद के लिए बीजेपी पर दबाव डाल सकती है लेकिन जिस तरह से नरेंदर मोदी की तीसरी पारी में केबिनेट का बटवारा हुआ है उससे तो यही लगता है कि सीठे भले ही कम है लेकिन मोदी में वही दम है यानि कहीं से भी ऐसा सिगनल नहीं आया है जिससे लगे कि बीजेपी अपने सहियोगी के आगे सरेंडर है आम तोर पर संसदी परंपरा यही है कि लोगसभा का जो अध्यक्ष का पद है वो सत्ता रूर दल के पास हो विपक्ष को भी समझ में आता है कि जो अध्यक्ष है लोगसभा अध्यक्ष है वो होगा सत्ता रूर दल का लेकिन वो समझ रहे हैं कि अब जब गठबंदन की सरकार है तो कम से कम अगर लोगसभा अध्यक्ष हो जाता है तो सदन में एक दवाव भारतिया जन्ता पार्टी पर बना रहे का पद जो है सरकार चाहें कटबंदन की हो या गयर कटबंदन की हो अकेली महमत की हो हमेशा बड़ा निडायक होता है क्योंकि सदन की कारिवाही चलाने की पूरी जिम्मेदारी स्पीकर की होती है और स्पीकर की जो भूमिका होती है वो एक तरह से सदन के अंदर सर्वोच न्याय धीश की भूमिका होती है सदन के नियमों के अनुसार सदन चले सत्तापक्ष विपक्ष को बराबर का मौका मिले और विपक्ष को सवाल उठने का मौका मिले और सरकार जब उन सवालों पर जवाब दे तो विपक्ष उनको सुने ये सारे व्यास्थाएं जो है करने की जिम्मेदारी स्पीकर की होती है